Hello everyone, welcome और welcome back to the channel Edutyee once again. तो काफ़ी सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो Second round Counselling का वेट कर रहे हैं फॉर UP bsc nursing 2022। तो इस वीडियो में मैं आप लोगों से शेयर करूंगी दैट जो आपकी Second round की काउंसलिंग है वो बहुत जल्दी स्टार्ट होने वाली है। तो कब स्टार्ट हो रही है आपकी Second round Counselling, वो मैं आप लोगों से डिस्कस करूँगी इस वीडियो में। So stay tune till the end. तो जैसा कि अभी आप देख सकते हैं, मैं अभी Abvmu के ऑफिशियल वेबसाइट पे हूँ एंड यहाँ पर अभी एक नोटिस रिलीज़ हुआ है कल रात को ही। जैसा कि आप देख सकते हैं, आप स्क्रॉल डाउन करोगे तो यहाँ पर आपको ये नोटिस देखने को मिलेगा regarding counselling information to DGMU for BSc nursing, post basic BSc nursing, MSc nursing college admission data last date. ठीक है, तो इस नोटिस को चलिए रीड करते हैं। So as you can see, ये जो नोटिस है आपका BSc nursing से रिलेटेड, काउंसलिंग से रिलेटेड है। ऑल्दो ये जो नोटिस है वो स्टूडेंट्स के लिए नहीं है, ये कॉलेजेस के लिए है। तो यहाँ पर क्या लिखा है वो देखते हैं। उपरोक्त विषय के संबंध में कहना है कि UP nursing 2022 की प्रथम चक्र की काउंसलिंग में आवंटित अभ्यर्थियों की प्रवेश प्रक्रिया संपन्न हो चुकी है। अतः आपसे अपेक्षा है कि BSc nursing, post basic BSc nursing, MSc nursing पाठ्यक्रम में प्रवेशित अप्रवेशित अभ्यर्थियों की सूचना एनआईसी द्वारा जारी आवंटन सूची पर आवंटित अभ्यर्थी के कॉलम में समक्ष प्रवेशित अप्रवेशित का उल्लेख करते हुए हस्ताक्षरित सूचना दिनांक 12 नवंबर को शाम 5 बजे तक ईमेल nursing dot U P S D C dot G O V dot in एवं डी जी एम ई की ऑफिशियल वेबसाइट पर महानिदेशालय को उपलब्ध कराने का कष्ट करें। तो ये नोटिस उन एफिलिएटेड कॉलेजेस के लिए है जो भी गवर्नमेंट या प्राइवेट कॉलेजेस एफिलिएटेड थे kgmu और Abvmu यूनिवर्सिटी से, जिसमें आप लोगों को एडमिशन मिला है through this BSc nursing counselling. तो इसमें ये बोला गया है उन कॉलेजेस को कि जो भी प्रवेशित यानी जिन बच्चों ने एडमिशन ले लिया है या जो अप्रवेशित जिन्होंने एडमिशन नहीं लिया है, उन बच्चों का जो भी लिस्ट है या जो भी डाटा है वो लोग ऑफिशियल वेबसाइट में नर्सिंग की या डी जी एम ई को प्रोवाइड करें शाम को 5 बजे तक। आज का टाइम दिया है 12 नवंबर, यानी आज शाम 5 बजे तक उनको वो प्रोवाइड करें। तो इससे क्या होगा, जो भी आपका Vacant seats की डिटेल्स हैं वो एग्जैक्टली आप लोगों को पता चलेंगी एंड फिर उसके बाद ही आप लोगों को जो Second round का काउंसलिंग है वो स्टार्ट हो पाएगा, राइट। तो आज शाम तक ये डेटा कलेक्ट करके इन लोगों को देना है 5 बजे तक, तो एंड कल आप लोगों का संडे पड़ जाएगा। तो मोस्ट प्रोबेबली पॉसिबिलिटी यही है कि आप लोगों का 14 या 15 नवंबर तक या उसके बाद से आपकी Second round Counselling स्टार्ट होने वाली है। तो आप अभी के लिए ये समझ सकते हो कि 2 से 3 दिन के अंदर आप लोगों का जो counselling related, Second round counselling related जो भी नोटिस है या जो भी डेट्स वगैरह हैं वो अनाउंस कर दी जाएंगी। जैसा कि मैंने आप लोगों से पहले भी बोला था कि 15 या 15 के बाद आप लोगों की जो Second round की काउंसलिंग है वो स्टार्ट होगी। तो इस नोटिस से ये प्रूफ होता है कि आप लोगों की जो Second round की काउंसलिंग है वो 14 या 15 नवंबर के आसपास ही स्टार्ट होने की पॉसिबिलिटी है। जिन बच्चों को भी वेट था या जो बच्चे परेशान है Second round Counselling, तो उन लोगों के लिए, अ, इस नोटिस के थ्रू मैं इन्फॉर्म करना चाहूँगी कि आपकी जो काउंसलिंग है वो जल्दी स्टार्ट होने वाली है। बाकी जब भी स्टार्ट होती है, जैसे भी कोई नोटिस आता है डेट्स वगैरह से रिलेटेड, तो मैं आप लोगों को इन्फॉर्म करती रहूँगी वीडियो और Telegram Channel के थ्रू। सो आई होप आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। If you like it then don't forget to like, subscribe and share. Also press the bell icon for more such update. Thanks for watching this video.